जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel Mrs Pandey official में आप सभी का स्वागत है। तो मैं ठीक हूँ और आप लोग कैसे हैं? तो आप लोग देख रहे हैं कि मैं छोले गला रही हूँ, तो क्या बनाने वाली हूँ मैं, तो प्लीज़ आप लोग व्लॉग को स्किप मत कीजिएगा और व्लॉग को पूरा देखिएगा। तो छोले गल चुके हैं और यह सुबह का समय है, तो मैंने पूजा वगैरह भी कर ली है और यहाँ पर मैं दूध हो रही रख रही हूँ गर्म करने के लिए। तो दूध ना दो तपेली में गर्म कर रही हूँ मैं। तो एक तो दूध है जो बंदी वाले भैया आते हैं उन्होंने दिया था, और डेढ़ लीटर दूध मैंने एक्स्ट्रा डेयरी से मंगवाया था। तो इसके कारण से आ, मैंने दोनों दूध गर्म कर लिए हैं यहाँ पर अलग-अलग। तो दूध वगैरह गर्म करने के बाद में फिर मैं आ गई थी मम्मी जी के यहाँ पर, क्योंकि आज हमारे सास ससुर जी कहीं पर जाने वाले हैं, और कहीं पर जाने वाले हैं मतलब थाईलैंड जाने वाले हैं। थाईलैंड में ना कोई सी माता जी हैं, शक्तिपीठ है वहाँ पर, तो शायद शक्तिपीठ है वहाँ पर, तो ना बस उसी के उन्हीं के दर्शन के लिए जा रहे हैं मम्मी पापा जी थाईलैंड। तो मम्मी पापा जी की तैयारी चल रही है, मम्मी जी हो गए थे तैयार, और दीदी ने जो भी नाश्ता वगैरह लेकर जाना था वो दीदी ने सारा बना दिया था। और ये दो बैग देख रहे हैं आप लोग, तो ये मम्मी पापा जी लेकर जाएंगे, क्योंकि वहाँ पर ना एक व्यक्ति को सिर्फ सात किलो ही वेट लेकर जाना है। तो फ़्लाइट से जाएंगे, तो यहाँ से तो दिल्ली तक ट्रेन से जाएंगे, फिर ट्रेन से फ़्लाइट से जाएंगे वो लोग। तो ना एक जने को सिर्फ सात किलो ही वेट लेकर जाना है, तो इसलिए छोटे-छोटे बैग हैं। तो मम्मी पापा जी चले गए थे थाईलैंड और फिर मैं आ गई थी घर। तो अब ये जो ब्लॉग देख रहे हैं आप, ये शाम के समय की ब्लॉग है। तो यहाँ पर टाइम हो रहा है साढ़े चार बज रहे हैं। तो कुकर में मैं उबालने के लिए रख दूँगी छोले, जैसे कि आप लोगों के सामने देखा था आप लोगों ने कि छोले उबले थे, छोले गलाए थे मैंने, तो बस वही उबलने के लिए रख रही हूँ। और एक साइड बन रही है चाय मज़दूरों के लिए, जैसे कि आप लोगों को पता है कि मेरे घर का काम चल रहा है, तो उन्हें चार बजे चाय देनी होती है, पर वो मम्मी पापा जी जा रहे थे, तो बस इसी के कारण ही आधा घंटा लेट हो गया। ऐसे भी हो जाता है कभी-कभी, आधा घंटा पंद्रह बीस मिनट तो लेट हो जाता है कभी-कभी, टाइम पे भी दे देती हूँ। तो बस वही तैयारी चल रही है। तो यहाँ पर क्या कोई आने वाला है? तो नहीं जी, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये जो व्लॉग देख रहे हैं आप लोग, ये शरद पूर्णिमा वाले दिन की व्लॉग है। तो मैं जिमा रही हूँ कन्याओं को। कन्याओं को शरद पूर्णिमा में मैं अधिकतर शरद पूर्णिमा पर ही जिमाती हूँ, क्योंकि ना नवरात्रि के समय पर कन्याओं को बुलाओ ना तो ढंग से खाना नहीं खाती हैं वो अच्छे से, तो इसके कारण मैं अधिकतर हमेशा मतलब है ना शरद पूर्णिमा पर ही जिमाती हूँ ताकि पेट भर के खा लें कन्याओं। और शाम के समय इसलिए जिमा रही हूँ क्योंकि सुबह तो सब कन्याएं स्कूल वगैरह चली गई थी, इसके कारण सुबह के टाइम पर कोई भी नहीं था, तो इसलिए जिमा रही हूँ मैं शाम को। और यहाँ पर बन चुकी है चाय और छोले रख दिए हैं उबलने के लिए, और चाय बन जाएगी फिर उसके बाद में यहाँ पर रख दूँगी खीर बनने के लिए, क्योंकि खीर में ना टाइम लगता है बनने में। और यहाँ पर मैंने चाय भी चक्कर देख ली तो मुझे लगा कि चाय में शक्कर कम है, तो चाय टेस्ट करने के बाद में फिर इसमें थोड़ी सी डाल दी शक्कर। तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग ना व्लॉग को स्किप मत किया करो, आप लोग थोड़ी सी व्लॉग ज़रूर देखा करो, और अगर, अगर, अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ पूरी भी देख लिया करो, पर ना नहीं पूरी तो थोड़ी सी तो देख ही लिया करो। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ खीर, क्योंकि खीर बनने में टाइम लगेगा, इसीलिए ही एक साइड उबल रहे हैं छोले और एक साइड बनने रख देती हूँ मैं खीर। तो फ्रेंड्स आप लोगों को मेरी ब्लॉग कैसी लगती है आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, अगर अच्छी लगे तो भी बताना और अगर ना अच्छी लगे तो भी बताना। तो यहाँ पर मैंने डाल दी थी शक्कर। शक्कर मुझे जो मैंने बचाई ना वो मुझे थोड़ी ज़्यादा लग रही थी, मुझे ऐसा लगा कि शायद ज़्यादा हो जाएगी, तो फिर इसके कारण से मैंने, अ, उतनी शक्कर बचा ली। और फिर यहाँ पर मैं सेक लेती हूँ चावल। तो, तो कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाल दिया है मैंने, ज़्यादा नहीं थोड़ा सा ही घी डाला है। और फिर उसमें सेक लूँगी मैं चावल। तो मैं जब भी, भी चावल की खीर बनाती हूँ ना तो थोड़े से चावल हल्के से घी में सेक कर और फिर उसके बाद ही मैं खीर में डालती हूँ। तो ज़्यादा नहीं पकना, अ, ज़्यादा नहीं सेकना है। ये जो कलर आप लोग देख रहे हैं ना, बिल्कुल लाइट जो पिंक कलर होता है ना, ब्राउन कलर, अ, बस उसी टाइप के ही सेके हैं। और यहाँ पर दूध भी उबल गया, उबल गया है। तो यहाँ पर ना कैमरा सेट कर रही थी मैं, बहुत दिक्कत होती है व्लॉग वगैरह शूट करने में भी, ज़रा थोड़ी थोड़ी सी देर में जहाँ की भी हमें, अ, क्लिप शूट करना होती है तो फिर उस जगह कैमरा वगैरह सेट करना होता है, सब देखना पड़ता है कि सब अच्छे से क्लियर दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। तो ना व्लॉग अगर शूट करो ना तो फिर आधा टाइम तो कैमरे को सेट करने में ही निकल जाता है। इसके लिए प्लीज़ बहुत मेहनत लगती है। तो प्लीज़ आप लोग, अ, थोड़ा सा अपना कीमती समय ब्लॉग मेरी चैनल को भी दे दिया करें प्लीज़, क्योंकि मुझे अभी आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो प्लीज़ आप लोग मेरी लॉन्ग वीडियो ज़रूर देखा करें। तो यहाँ पर चावल सिक गए थे और फिर ना चावल मैंने ठंडे होने के लिए रख दिए हैं। ठंडे होने के लिए इसलिए रख दिए हैं क्योंकि मुझे चावल हल्के से पीसना है, मतलब मिक्सर में एक बार, अ, घुमा लेंगे, ज़्यादा नहीं, बस खाली सिर्फ थोड़े से जैसे हल्के से दरदरे हो जाते हैं ना, बस उतने ही पीसना है। क्योंकि हल्के से चावल जब पीस जाते हैं ना तो इसकी ना खीर अच्छी बनती है। तो मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ कि आप लोग भी ऐसे बनाते हैं।
आप लोगों में से कोई इस तरीके से खीर बनाता है क्या? आ, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मुझे ना यहाँ पर <laughs> छींक आ रही थी, पर ना आते आते रुक गई। बस मुझे दो तीन बार ऐसा लगा कि मुझे छींक आ रही है, बाकी ना आते आते ही रुक गई। और ये फिर जो प्लेट में लगे हुए थे चावल, क्योंकि घी की वजह से ना प्लेट में चिपक गए थे चावल, तो वो वाले चावल भी मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं। और फिर चावल खीर जब तक बनती रहेगी, क्योंकि खीर में तो अभी टाइम लगेगा, तो खीर जब तक बन रही है तब तक कर लेते हैं सब्ज़ी की तैयारी। तो यहाँ पर ना छोले उबल गए थे और छोले बहुत ज़्यादा गर्म थे। तो हम लोगों की आदत होती है ना, हम लोग किचन में काम करते हैं तो थोड़ा बहुत तो चेटा चुटी जो वाला जो काम होता है वो चलता ही रहता है। तो यहाँ पर ना छोले बहुत ज़्यादा गर्म थे, क्योंकि सीटी अभी हाल ही उसकी गैस निकली थी और फिर मैंने ढक्कन खोला और तुरंत हाथ में ले लिया, तो ना हाथ में थोड़ा सा लग गया था। तो यहाँ पर मैं कट कर रही हूँ प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और लहसुन। तो ज़्यादा मसाला तो नहीं डालूँगी, क्योंकि बच्चे ना ज़्यादा मसाले वाली चीज़ें एकदम स्पाइसी नहीं खा पाते हैं, तो इसके कारण से बच्चों के हिसाब से ही बनाऊँगी मैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ें कट कर रही थी मैं। और आप लोगों ने नवरात्रि पर कन्या जिमाई थी या फिर शरद पूर्णिमा वाले दिन, तो किस किस ने शरद पूर्णिमा वाले दिन कन्या जिमाई थी आप लोग मुझे ज़रूर बताना। तो फिर उसके बाद में यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने कट कर ली थी और सारा जो भी मसाला है अभी सिर्फ लहसुन, प्याज और हरी मिर्च तीनों चीज़ पीस लूँगी। फिर उसके बाद में टमाटर जो है टमाटर की ग्रेवी बनाऊँगी। तो बस यहाँ पर मिक्सर में पीस लेते हैं मसाला, फिर और कर लेते हैं फटाफट से खाने की तैयारी, क्योंकि ना मैंने कन्याओं को टाइम दिया है सात बजे का, तो साढ़े छः साढ़े छः बजे तक का बोल दिया है कन्याओं को। तो मेरी जेठानी की बेटी है वही बुला कर ले आएगी सब कन्याओं को। तो ना साढ़े छः सात बजे तक का बोल दिया है, तो सात बजे तक बच्चे ना खाने वगैरह का टाइम हो जाता है बत्तख, तो फिर अच्छे से खा लेंगे। इसके कारण से मैंने सात बजे का टाइम सभी कन्याओं को दिया है। तो कन्या जिमा दूँगी मैं सात बजे तक, तो इसीलिए ही बस फटाफट चल रहा है काम। और यहाँ पर ना मैंने जो रोज़ तेल इस्तेमाल करती हूँ उसमें से तेल नहीं लिया है, क्योंकि ना पापड़ वगैरह तलते हैं तो फिर कढ़ाई में से वापस उसी डब्बे में तेल डालने में मतलब आ जाता है, तो फिर भगवान को भोग भी लगाना है, तो मैं जो नीचे तेल का डब्बा है बड़ा वाला उसी से ही ले रही हूँ तेल। तो यहाँ पर तेल हो चुका है गर्म और इसमें डाल दी थी मैंने राई और जीरा, और फिर उसके बाद में डाल दिया था तेज़पत्ता। और राई, जीरा और तेज़पत्ता अच्छे से भुन गए थे। फिर उसके बाद में डाल दिया था यहाँ पर जो मैंने पेस्ट बनाया था लहसुन, प्याज और हरी मिर्च का, तो यहाँ पर वो भी डाल दिया था। और फिर उसके बाद में यहाँ पर ग्राइंडर में रख लिए थे टमाटर, तो क्योंकि इन्हें भी पीसना है तो तो यहाँ पर पेस्ट जो है भुन चुका है और यहाँ पर फिर अब डाल देते हैं मसाले। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है लाल मिर्च, धनिया और हल्दी और कश्मीरी मिर्च। तो कश्मीरी मिर्च से ना तीखापन तो ज़्यादा नहीं आता है, पर ना कलर अच्छा आ जाता है सब्ज़ी का, तो इसलिए मैंने यहाँ पर डाल दी थी कश्मीरी मिर्च। और फिर उसके बाद में दो तीन मिनट भुनने के बाद में फिर इसमें डाल दिया था मैंने टमाटर की जो ग्रेवी बनाई है वो। तो अब जो है मसाला पकने में टाइम लगेगा, पाँच या दस मिनट में मसाला पकेगा, क्योंकि मसाला जितना अच्छे से पकेगा सब्ज़ी का जो टेस्ट है वो उतना ही अच्छा आएगा। तो फिर अभी टाइम लगेगा मसाला यहाँ पर भुनने में। तो मैंने ना मसाला यहाँ पर थोड़ी सी देर मतलब ढक कर और फिर उसके बाद में इसमें जो भी मतलब मुझे छोले आलू वगैरह डालना है वो डालूँगी मैं। तो अभी पहले यहाँ पर ढक के रख देंगे मसाले को, तब तक ये अच्छे से पक जाएगा। और फिर यहाँ पर डाल दिया था मैंने नमक। तो नमक अभी थोड़ा ही डाला है, क्योंकि उबालते समय जब उबाले थे ना छोले उस समय भी मैंने डाल दिया था नमक। और फिर अभी थोड़ा सा इसमें सब्ज़ी में भी डाल दिया है। तो आप लोगों ने देखा कि खीर भी बन रही है, तो खीर तो पकने में अभी टाइम लगेगा, इसलिए मैंने सबसे पहले खीर ही बनाई, क्योंकि ना खीर बनने में बहुत टाइम लगता है, तो इसके कारण से सबसे पहले बना ली थी मैंने खीर। और फिर मसाला अच्छी तरीके से भुन गया था और फिर उसके बाद में मैंने डाल दिया था इसमें छोले। और फिर छोले डालने के बाद में डाल दिए थे आलू। तो आलू भी मैं ज़्यादा नहीं डालूँगी,
दस रुपए के हजार।
आलू भी मैं ज़्यादा नहीं डालूँगी, सिर्फ तीन चार आलू ही डालना है। तो छोले और फिर आलू डालने के बाद में भी इतना थोड़ी सी देर पका लेंगे, पाँच मिनट, फिर उसके बाद में डालेंगे पानी। तो आप लोगों को मेरी छोले बनाने की सब्ज़ी अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि आप लोग कमेंट करते हैं ना तो उससे मतलब हम लोग को पता चलता है कि आप लोग हमारी ब्लॉग वगैरह या जो भी हम आप लोगों को कंटेंट बता रहे हैं तो आप लोगों को पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो प्लीज़ आप लोग ना <coughs> मुझे कमेंट करके ज़रूर बताया करें। तो यहाँ पर फिर मैंने डाल दिया था पानी। पानी भी थोड़ा ही डाला है क्योंकि छोले की सब्ज़ी ना ज़्यादा पतली अच्छी नहीं लगती है, तो इसके कारण से मैंने पानी यहाँ पर थोड़ा सा ही डाला है। तो अभी तो और इतनी ज़्यादा पतली भी दिख रही है, पर अभी जब सब्ज़ी पूरी तरीके से पक जाएगी ना तो फिर अच्छी गाढ़ी हो जाएगी सब्ज़ी। और फिर उसके बाद में मैंने डाल दिया था गरम मसाला और डाल दिया था छोला मसाला। तो सब्ज़ी यहाँ पर पूरी बन चुकी है, अब सिर्फ ढक कर और फिर हम पका लेंगे उसको अच्छे से।
अजमेर नगर
तो फिर यहाँ पर सब्ज़ी भी आप लोगों ने देखी, सब्ज़ी भी अच्छे से पक चुकी है और खीर भी बन गई है। अब सिर्फ बनानी है पूड़ी। और किचन की हालत तो आप लोग देख ही रहे हैं।
कि किचन में कितना ज़्यादा बिखेरा हो गया है। तो पहले यहाँ पर मैं सब्ज़ी वगैरह खाली कर दूँगी और फिर सारे बर्तन इकट्ठे करके और पहले धुल लूँगी बर्तन, क्योंकि ना बर्तन फिर नहीं धुलूँगी अभी तो फिर एक साथ ना बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो जाएंगे और फिर किचन भी मेरा छोटा है तो ना बहुत ज़्यादा मेसी सा दिखने लगता है, फिर किचन गंदा हो जाता है। तो सब्ज़ी भी बन चुकी है पूरी कंप्लीट, खीर भी बन चुकी है, अब सिर्फ बनानी है पूड़ी। तो यहाँ पर ना आ, हरी धनिया डाल दी थी मैंने और फिर सबसे पहले धुल लूँगी मैं बर्तन, फिर उसके बाद में स्टैंड थोड़ा सा साफ़ करके फिर आटा वगैरह लगाऊंगी। तो इतनी तो जल्दी नहीं है, अभी सिर्फ पाँच ही बजी है तो हो जाएगा आराम से। पाँच या साढ़े पाँच ही बजी थी, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था, तो फिर आराम से, कोई इतना जल्दी नहीं था कि जल्दी जल्दी करना है। बाकी वो होता है ना हमको खुद को ही कि कहीं ऐसा ना हो कि देर हो जाए, तो इसके कारण अगर कुछ काम होता है तो हमको ही टेंशन हो जाता है, तो बस इसलिए फटाफट कर रही थी मैं। और बर्तन भी ज़्यादा नहीं थे, अभी के ही बर्तन थे सिर्फ चाय वगैरह के, और अभी मसाला वगैरह जो भी पिसा सब्ज़ी वगैरह के, सिर्फ वही बर्तन थे, तो ज़्यादा बर्तन नहीं थे, तो फटाफट से धुल लेती हूँ मैं। थोड़े थोड़े बर्तन धुलते जाते हैं ना तो इतने ज़्यादा इकट्ठे भी नहीं होते हैं और किचन भी गंदा नहीं दिखता है। और फिर यहाँ पर मैंने आटा छान लिया था, तो आटा अभी थोड़ा ही लगाऊंगी, फिर उसके बाद कभी ज़रूरत लगेगी तो फिर आटा फिर फटाक से कितनी ही देर लगती है आटा गूंदने में, फिर उसके बाद गूंद लूँगी मैं आटा अगर ज़रूरत लगेगी तो। और फिर यहाँ पर मैंने हस्बैंड जी से मंगवा लिए थे कन्या के लिए केले, तो बस वही रख रही हूँ सब सामान आगे। और कन्याओं को तिलक वगैरह लगाने के लिए कुमकुम, चावल और जो भी उन्हें दक्षिणा देना है वो निकाल लिया था। और आप लोग देख रहे हैं ना आगे वाले रूम की हालत, बच्चे ऐसी कर देते हैं क्योंकि आए हैं अभी स्कूल से, तो बैग, ड्रेस, पानी की बोतल वगैरह सब ही बैग बेड पर उन लोगों ने फेंक दिया था। तो अभी बस मैं उठा रही हूँ यहाँ का बिखेरा। बिखेरा वगैरह उठाने के बाद में फिर ना झाड़ू निकाल दूँगी और थोड़ा सा साफ़ कर देती हूँ। तो आटा मैंने अभी नहीं लगाया था क्योंकि पूड़ी का आटा अगर लगा कर रख दूँगी ना तो फिर आटा गीला हो जाएगा और फिर पूड़ी अच्छे से नहीं बनती है। तो फिर मैंने सोचा कि पहले जो बिखेरा है और झाड़ू वगैरह लगाना है वो लगा देती हूँ, फिर उसके बाद में लगा दूँगी आटा। और सो आप लोग देख रहे हैं कि मैं सोफ़ा हटा रही हूँ, तो सोफ़ा इसलिए हटा रही हूँ क्योंकि आगे वाला रूम भी मेरा छोटा ही है, तो ना उसमें इतनी जगह नहीं हो पाएगी। तो मैंने सोचा कि सोफ़ा जो है उसको पीछे वाले रूम में रख रख देती हूँ। तो बस इसके कारण से ही मैं सोफ़ा हटा रही थी, तो सोफ़ा मैंने रख दिया था पीछे वाले रूम में। और फिर यहाँ की झाड़ू वगैरह निकाल कर और फिर दरी बिछा दूँगी। तो कन्या अगर आ भी जाएंगी तो फिर बैठ जाएंगी, इसके कारण मैंने सोचा कि पहले आगे का रूम व्यवस्थित कर देती हूँ।
तो यहाँ पर निकाल लेती हूँ मैं फटाफट से झाड़ू। तो इस समय पे बच्चे गए थे कोचिंग, तो उन्हें भी आज बोल दिया था, ऐसे तो साढ़े सात बजे आते हैं वो, पर ना आज आ जाएंगे आधे घंटे पहले, सात बजे ही आ जाएंगे, क्योंकि मैंने बोल दिया था कि सात बजे ही आ जाना। उनकी जो कोचिंग वाली दीदी है उनको कॉल कर दिया था मैंने, तो बोल दिया था उनको क्या सात बजे भेज देना, तो इसके कारण से आज आ जाएंगे आधे घंटे पहले। तो झाड़ू वगैरह निकाल दिया था मैंने और यहाँ पर ना आमने सामने दोनों साइड दरी बिछा दी है और कन्याओं को जो भी दक्षिणा वगैरह देना है वो रख दिया था मैंने टेबल पर। तो अब चलते हैं फिर से वापस किचन में। तो अब लगा लूँगी मैं आटा। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी व्लॉग अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और व्लॉग को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो फिर यहाँ पर कर लेते हैं पूड़ी तलने की तैयारी, क्योंकि सब्ज़ी और खीर तो बन ही चुकी है। और यहाँ पर लगा लेते हैं आटा। तो आटे में मैंने डाल दिए थी थोड़ी सी, थोड़ा सा नमक डाल दिया था। पूड़ी में ना नमक अच्छा लगता है, कहीं कहीं पर नहीं डालते हैं, पर मैंने इसमें यहाँ पर डाल दिया था थोड़ा सा नमक। और फिर बताया ना मैंने आप लोगों को कि भगवान को भी भोग लगाना है, तो इसके कारण से मैंने नीचे जो तेल की केन रखी हुई है उससे ही अभी खाना बनाया है। सब्जी में भी उसी उसी तेल का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर लगा लेती हूँ मैं आटा, क्योंकि अब टाइम हो गया था, यहाँ पर बज चुके थे, शायद छः बज गए थे। तो मैंने सोचा छः या सवा छः बज चुके थे, तो फिर मैंने सोचा कि फटाक से यहाँ पर लगा लेती हूँ आटा, क्योंकि अब तो बनानी ही है पूड़ी। तो आटा लगाकर और फिर मैं तुरंत बना लूँगी पूड़ी, क्योंकि ना फिर परसना भी मुझे ही है। तो इसके कारण से पूड़ी ज़्यादा ठंडी भी नहीं होगी, क्योंकि बनाकर और ना ढककर रख दूँगी तो ज़्यादा ठंडी नहीं होगी। तो पहले से मुझे इसलिए पूड़ी बनाकर रखनी पड़ रही है, क्योंकि अगर मैं फिर बनाने लगूँगी तो फिर कन्याओं को परसेगा कौन, इसके कारण से। और ना हस्बैंड जी की मेरी तबीयत ठीक नहीं है, नहीं तो फिर वो परस देते, अगर मैं बनाती जाती तो फिर वो परस देते, क्योंकि ना उन्हें हो गया है चिकनगुनिया। तो बस इस कारण से ही मैं यहाँ पर पूड़ी भी बनाकर रख रही हूँ। और अभी आप लोग देख रहे हैं कि मेरा ना साढ़े पाँच बजे मैं लाइव आती हूँ, मतलब फ़िलहाल अभी तो नहीं आ रही हूँ, अभी तो लाइव आने का टाइम मेरा रात में दस बजे है, मैं रात में दस बजे लाइव आती हूँ। तो प्लीज़ अगर आप लोगों को मेरी लाइव में आना है तो आप लोग दस बजे थोड़ा थोड़ा सा अपना कीमती समय निकाल सकते हैं मेरी लाइव में आने के लिए। तो बस यहाँ पर ना मैं लाइव ही कर रही थी और फिर साथ में चल रहा था सूट। और फिर लाइव करने के बाद में फिर आटा भी लग ही चुका था। और फिर अब उतार लेते हैं फटाफट से पूड़ी, क्योंकि कन्याओं के भी आने का समय हो गया है। तो फिर उतार लूँगी मैं यहाँ पर पूड़ी।
और फिर सब त्यौहार वगैरह भी आने वाले हैं, तो फिर घर की सफाई वगैरह शुरू हो जाएगी। तो फिर मैंने सोचा कि फटाफट से शरद पूर्णिमा है तो ना कन्याओं को जिमा ही देती हूँ। तो इस तो दीदी की जो बेटी है, मेरी जेठानी की बेटी है, उसका नाम अनन्या है, तो वो भी आ गई थी पूछने के लिए कि चाची सभी कन्याओं को बुला कर ले आऊँ क्या। तो फिर वो सभी कन्याओं को बुलाने के लिए चली गई थी। तो फिर मैं उतार लेती हूँ पूड़ी, क्योंकि फिर कन्याएँ आ जाएंगी। तो फिर बस वही यहाँ पर उतार रही हूँ मैं पूड़ी। और गर्मी तो इतनी ज़्यादा हो रही है ना, तो एमपी में भी बहुत मतलब अभी गर्मी पड़ रही है। तो आप लोग जहाँ पर रहते हैं, जो उनसे शहर में, सिटी में जहाँ भी रहते हैं, तो आप लोगों के यहाँ पर भी गर्मी हो रही है क्या? आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, क्योंकि ना एमपी में तो बहुत गर्मी हो रही है, क्योंकि इतनी ज़्यादा बारिश नहीं हुई है इस बार। और बीच में अभी जब बारिश हुई थी तो उस समय ना फिर भी बारिश हो गई थी, फिर भी मौसम ठंडा नहीं हुआ था। तो गर्मी तो इतनी ज़्यादा लगती है कि कुछ पूछो ही मत। तो यहाँ पर ना पूड़ी बन चुकी थी और ये जो छोटी सी कटोरी देख रहे हैं ना आप लोग, ये मेरे भगवान जी के भोग लगाने की कटोरी है। तो इस टाइप की ना दो तीन कटोरी है। तो पहले लगा देते हैं खीर और पूड़ी का भगवान जी को भोग। तो सब्जी का भोग नहीं लगाया था क्योंकि सब्जी में लहसुन प्याज डले हैं, तो इसके कारण से सिर्फ खीर का ही भोग लगाया था। और छोटी वाली कटोरी में देखिए आपने, छोटी वाली कटोरी में भी खीर अलग से निकाल दी है मैंने, क्योंकि आज है शरद पूर्णिमा। तो हमारे यहाँ ना रात में बारह बजे चांद के नीचे, मतलब चांद के उजाले के नीचे रखी जाती है खीर, बोलते हैं अमृत गिरता है शरद पूर्णिमा वाले दिन, तो इसलिए निकाल दी थी खीर। और यहाँ पर कन्याएं, दो तीन कन्याएं आ भी चुकी थी, तो हस्बैंड जी बैठकर बस कन्याओं से कर रहे थे बात। और फिर कन्याओं के लिए मैंने ना बर्तन सारे एक जगह ही इकट्ठे कर लिए थे। मैंने सोचा कि कन्याएं आती जाएंगी और फटाफट से परसती जाऊंगी मैं। तो यहाँ पर जो एक कन्या बैठी थी ना, वो पास ही में रहती है, तो मेरा सूट भी चल रहा था, तो मुझसे कह रही थी कि चाची आप ब्लॉग बनाते हो क्या? तो मैंने कहा हाँ जी बेटा बिल्कुल बनाती हूँ मैं। तो मुझसे कह रही थी कि हाँ मैं आपका ब्लॉग देखती हूँ और लाइक भी करती हूँ। तो मैं उससे कह रही थी कि हाँ तुम मेरा व्लॉग देखना और है ना लाइक भी करना और पूरा देखना व्लॉग है ना, और मम्मी से भी कहना। तो बस वही बातचीत कर रही थी। तो यहाँ पर ना चार पांच कन्याएं आ गई थी, तो एक प्लेट में मैंने रख ली थी खीर और सब्ज़ी निकाल ली थी। तो फिर फटाफट से लगा देती हूँ कन्याओं को खाना। तो कन्याएं ना बैठ गई थी खाने के लिए। और फिर आ, कोई कह रहा था कि है ना छोटी-छोटी ही कन्याएं हैं, कोई ज़्यादा बड़ी तो है नहीं। तो ना कोई कह रही थी कि है ना हमें बाहर जाना है, कोई कह रहा था आंटी सिर्फ हमें खीर ही देना। तो मेरे हस्बैंड जी कह रहे थे कि नहीं दो दो पूड़ी तो सबको खाना ही पड़ेगी और खीर भी ना दो दो बार लेना पड़ेगी। तो बस यहाँ पर वो बैठकर कन्याओं से बातचीत कर रहे थे और खाने का देख रहे थे कि किसके पास में क्या नहीं है।
तो किचन की हालत देखिए आप लोग, किचन में जब तक हम लोग रहते हैं ना और किचन में काम चलता रहता है तो किचन साफ़ रह ही नहीं पाता है। तो कन्या ने जिम लिया था यहाँ पर और बर्तन हो गए थे इकट्ठे, तो किचन फिर वापस गंदा हो गया था। और ये है लंगूर, कहते हैं ना कन्याओं के साथ में लंगूर को जिमाना ज़रूरी है, तो ये है भांजा ही है हमारा, तो बहुत छोटा है तो उसको मैं अपने हाथ से खिला रही थी खाना, क्योंकि ना छोटा है अभी वो। और अभी आप लोगों ने देखा कि हमारे यहाँ के तीन लंगूर खा रहे थे खाना, तो जैसे ही मैंने सूट किया ना तो तीनों ने अपना, तीनों ने तो नहीं, दोनों ने मुंह छुप अपना छुपा लिया था, मेरी जेठानी के बेटे ने और मेरे बेटे ने। छोटा वाला जो मेरा बेटा है वो तो शौक से आ जाता है सूट में। तो फिर कन्याएं खाना खाकर चली गई थी, कन्याओं को जिमा दिया था। तो फिर यहाँ पर ना सभी ने खा लिया था खाना, मेरे हस्बैंड जी ने भी खा लिया था और मुझे भी भूख लगी थी तो मैंने भी खा लिया था खाना। तो फिर खाना वगैरह गिरा था ना नीचे, खीर वगैरह, तो फिर ना चीठा चीठा हो गया था, तो मैंने सोचा कि एक बार झाड़ू कर साफ़ कर देती हूँ। तो बस दरी दरी वगैरह झटकार कर और फिर यहाँ पर लगा रही थी मैं झाड़ू। तो दरी तो वैसे भी धोने की ही थी, तो कल सुबह जब कपड़े धुलेंगे तो फिर दरी धुल जाएगी। और एक जो ब्राउन कलर की दरी थी तो वो तो मैंने निकाल कर बिछाई थी, तो उसे तो नहीं धोऊंगी मैं। और फिर यहाँ पर झाड़ू निकालने के बाद में लगा दिया था पोता। और हस्बैंड जी यहाँ पर बैठकर देख रहे थे टीवी। तो फ्रेंड्स आप लोगों को मेरी व्लॉग कैसी लगती है आप लोग प्लीज़ मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि मैं ना हर व्लॉग में आप लोगों की कमेंट का इंतज़ार करती हूँ। बाकी आप लोग मुझे कमेंट करके नहीं बताते हैं कि आप लोगों को मेरी ब्लॉग कैसी लगती है। तो खाना वगैरह भी हो ही गया है और आगे का रूम भी साफ़ कर दिया था। फिर उसके बाद में मैंने यहाँ पर खाना वगैरह खाली कर लिया, क्योंकि खाना तो ज़्यादा नहीं बचा था, खीर भी आप लोग जितनी देख रहे हैं उतनी ही बची थी और सब्ज़ी तो ख़त्म हो ही गई थी और तीन से चार पूड़ी बची थी, तो खाना ज़्यादा नहीं बचा था यहाँ पर। तो किचन साफ़ करके और फिर धुलना है मुझे बर्तन। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को मेरी ब्लॉग अच्छी लगे तो please like share sub like share और कमेंट ज़रूर करना, और प्लीज़ चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर साफ़ कर लेती हूँ मैं गैस, फिर उसके बाद में धुल लूँगी बर्तन, क्योंकि ना यहाँ पर फिर उसके बाद लाइट चली गई थी। अभी आजकल हमारे यहाँ पर लाइट बहुत ज़्यादा जा रही है, पता नहीं बारिश भी नहीं हो रही है पर फिर भी लाइट ना कभी भी चली जाती है। दिन में तो फिर भी बहुत जाती है, बाकी रात में ना आठ बजे नौ बजे ही लाइट जाती है। तो ऐसे तो नहीं जाती, बाकी ना फ़िलहाल अभी बहुत ज़्यादा जा रही है यहाँ पर लाइट। तो गैस साफ़ हो चुका था मेरा और अब सिर्फ धुलना थे बर्तन। तो यहाँ पर शायद टाइम ना साढ़े आठ या नौ बज रहे थे। फिर उसके बाद दस बजे से मेरा लाइव आने का टाइम हो जाता है, तो इसलिए ही फटाफट से कर रही थी मैं। तो यहाँ पर बर्तन भी धुल गए थे और किचन भी हो गया था साफ़। तो लाइट चली गई थी इसलिए आप लोग अंधेरा दिख रहा है। तो फ्रेंड्स आप लोग को मेरी व्लॉग अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और।